Hello hi and good morning everyone नमस्कार। तो कैसे हैं आप सब? Welcome to my YouTube channel जिसका नाम है वन परसेंट CLUB. तो आज हम सीखेंगे एक नया फाइनेंशियल ज्ञान। बात करेंगे स्टॉक मार्केट के बेसिक्स के बारे में। कहते हैं, अगर बेस मजबूत हो तो बिल्डिंग भी मजबूत होती है। तो आ गए हैं हम आपके फाइनेंशियल नॉलेज के बेस को स्ट्रॉन्ग करने। आज मैं क्लियर करूंगा beginners के सारे डाउट। हमारे देश में मैक्सिमम लोगों को यही लगता है कि स्टॉक मार्केट एक सट्टा बाज़ार है, जहां एक इंसान पूरी तरह कंगाल हो जाता है। वो इतना गरीब हो जाता है कि उसके पास ऑटो के किराए देने के पैसे नहीं रहते। यही सब दिखाते हैं हमारे बॉलीवुड मूवीज़ में। हम में से हर किसी के रिलेशन में दूर के एक रिश्तेदार हैं जो वर्षों पहले इन्वेस्ट करते थे। एक दिन अचानक share market गिर गया और वो गरीब हो गए। ऐसा सबके रिलेशन में कोई ना कोई होता है और हमारे पेरेंट्स उन्हीं का एग्जाम्पल देते हैं कि बेटा इन सब चक्करों में मत पड़ो। एक तरफ पेरेंट्स हैं जो बोलते हैं ये सट्टा बाज़ार है और एक तरफ फ्रेंड्स हैं जो बोलते हैं इस पर बहुत पैसा है। तो आइए जानते हैं हर पहलू को। पहले जानते हैं इन्वेस्ट करना क्यों ज़रूरी है। तो देखिए, अगर आप थोड़ा भी न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो आपको पता ही होगा इंडिया की एनुअल एवरेज इन्फ्लेशन रेट छः परसेंट है। एफडी आपको पाँच परसेंट का इंटरेस्ट देती है एक्सक्लूडिंग टैक्स। वहीं बैंक आपको थ्री परसेंट का एनुअल रिटर्न देती है। ये दोनों रिटर्न्स इन्फ्लेशन रेट को भी बीट नहीं कर पा रही है। It means आपका एफडी और बैंक में रखा हुआ पैसा दिन पर दिन डेप्रिसिएट हो रहा है, यानी उसकी परचेजिंग वैल्यू घट रही है। जो सामान आज सौ रुपये का था वो अगले साल एक सौ छः रुपये की हो जाएगी। अगर आप वही एफडी में रखते हो तो आपका एक सौ पाँच रुपये हो जाएगा, तब भी आप उस सामान को नहीं खरीद पाओगे। तो हमें चाहिए एक सिक्योर और ज़्यादा रिटर्न वाला इन्वेस्टमेंट। तो बात होती है स्टॉक मार्केट के बारे में। अगर आप ऑन दी एवरेज देखेंगे, निफ्टी इंडेक्स ने 1969 से 17 परसेंट का एनुअल कंपाउंड रिटर्न दिया है। और आपको जान के हैरानी होगी कि वॉरेन बफेट ने जब से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया था तो तब से लेकर अभी तक उन्होंने अपने कैपिटल को 19 परसेंट रिटर्न से कंपाउंडली बढ़ाया है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये निफ्टी इंडेक्स क्या होता है। तो इंडियन स्टॉक मार्केट के दो इंडेक्सेस होते हैं, एक निफ्टी और दूसरा सेंसेक्स। ये निफ्टी में 50 कंपनियों का वेटेज होता है, जबकि सेंसेक्स में 30 कंपनियों का वेटेज होता है। ये आपको बताती है कि ये आखिर stock market, Indian stock market perform कैसा कर रहा है।